सर्वप्रथम तो जय श्री कृष्ण। आज हम लोग भारतीय दर्शन में न्याय दर्शन को समझेंगे कि न्याय दर्शन क्या है और क्या बतलाता है, इसमें पदार्थों की संख्या क्या है। पहले तो जान लेते हैं न्याय दर्शन प्रतिपादक कौन है। देखिए, न्याय दर्शन के प्रवर्तक महर्षि गौतम थे। इनका पूरा नाम मेधातिथि गौतम है। वे व अक्षपाद के नाम से भी प्रसिद्ध हैं। अक्षपाद नाम के कारण ही न्याय दर्शन का अन्य नाम अक्षपाद दर्शन भी है। न्याय दर्शन में शुद्ध विचार के नियमों तथा तत्व ज्ञान प्राप्त करने के उपायों का वर्णन किया गया है। न्याय दर्शन का अंतिम उद्देश्य शुद्ध विचार अर्थात तार्किक आलोचना करना नहीं, बल्कि मोक्ष की प्राप्ति है। जीवन के दुखों का किस तरह से नाश हो, इसका उपाय निकालना ही इस दर्शन का मुख्य उद्देश्य है। वात्स्यायन कहते हैं, प्रमाणों के द्वारा किसी विषय की परीक्षा करना ही न्याय है। देखिए, न्याय जो दर्शन है, इस दर्शन में जो पदार्थ है, ये पदार्थ कितने हैं, इसको भी जानना बड़ा जरूरी है कि जो न्याय दर्शन है कितने पदार्थों को माना है। चलिए इसको देखते हैं। न्याय दर्शन के अनुसार कुल सोलह पदार्थ हैं जो इस प्रकार से सुनिए। प्रमाण, जो सोलह पदार्थ है उनमें पहला है प्रमाण। किसी विषय का यथार्थ ज्ञान पाने का कारण या उपाय प्रमाण है। प्रमाण के द्वारा यथार्थ ज्ञान की प्राप्ति होती है। प्रमेय, प्रमाण के द्वारा जो विषय जाने जाते हैं वे प्रमेय कहलाते हैं। गौतम के अनुसार जो प्रमेय हैं वो देखिए कौन-कौन प्रमेय हैं। कहते हैं आत्मा, शरीर, पांच ज्ञानेंद्रिय, आंख, नाक, कान, जीभ व त्वचा। इंद्रियों के विषय क्या हैं उसको जानते हैं। गंध, रस, रूप, स्पर्श एवं शब्द। बुद्धि, जिसे ज्ञान व उपलब्धि भी कहते हैं। मन अतीन्द्रिय है। प्रवृत्ति अच्छी या बुरी, वाचिक, मानसिक या शारीरिक। दोष, रोग, द्वेष या मोह। प्रत्यभाव, पुनर्जन्म जो हमारे अच्छे बुरे कर्मों से होता है। फल, सुख दुख का अनुभव जो हमारे दोषों के कारण हमारे पूर्व कर्मों से उत्पन्न होता है। दुख, अपवर्ग, दुखों से पूर्णतः मुक्ति अर्थात मोक्ष।
तीसरा है संशय। मन की वह अवस्था संशय है जिसमें मन के सामने दो या अधिक विकल्प उपस्थित हो। जैसा कि आप देखे होंगे, जब कहीं हम जाते हैं, तीन चार चीज़ मिल जाता है तो हम संशय करते कौन ले कौन ना ले, उसमें संशय होने लगता है कि यही सही है या वह गलत है, तो संशय इसी में होता है। प्रयोजन, जिसकी प्राप्ति के लिए या जिसके वर्णन करने के लिए हम कोई कार्य करते हैं उसे प्रयोजन कहते हैं। दृष्टांत, सर्वसम्मत उदाहरण दृष्टांत कहलाता है, जिसके द्वारा युक्ति की पुष्टि होती है। दृष्टांत किसी विवाद या तर्क का आवश्यक और उपयोगी अंग है। दृष्टांत ऐसा होना चाहिए जिसे वादी और प्रतिवादी दोनों ही एक मत को स्वीकार करें। सिद्धांत, किसी दर्शन के अनुसार युक्ति सिद्धि सत्य सिद्धांत कहलाता है। जैसे न्याय दर्शन की मान्यता है कि चैतन्य आत्मा का आगंतुक गुण है। अवयव, जब किसी मत या सिद्धांत को अनुमान के द्वारा सिद्ध करने की आवश्यकता होती है तो अनुमान पांच वाक्यों से बना होता है। इन वाक्यों को अवयव कहते हैं। तर्क, वह युक्ति तर्क कहलाती है जिसमें किसी प्रतिपाद्य विषय की सिद्धि के लिए उसके विपरीत कल्पना के दोष दिखलाए जाते हैं। निर्णय, किसी विषय के संबंध में निश्चित ज्ञान को निर्णय कहते हैं। इसकी प्राप्ति किसी प्रमाण के द्वारा होती है। संदेह दूर होने पर ही निर्णय तक पहुंचा जा सकता है। इसके लिए पक्ष व विपक्ष दोनों पर विचार करना आवश्यक है। वाद, वह विचार वाद कहलाता है जिसमें सर्व प्रमाणों और तर्क की सहायता से तथा पांच अवयवों के द्वारा विपक्ष का खंडन करके स्वपक्ष का समर्थन किया जाता है। जल्प, वादी एवं प्रतिवादी के कोरे वाद विवाद को जिसका उद्देश्य यथार्थ ज्ञान प्राप्त करना नहीं होता, जल्प कहते हैं। यहाँ वादियों का उद्देश्य विजय प्राप्त करना होता है। वितंडा, वितंडा वह है जिससे वादी अपने पक्ष का स्थान नहीं करता, केवल प्रतिवादी के पक्ष का खंडन करता है। इसमें वह प्रतिवादी के मत का जैसे जैसे खंडन करके विजय पाना चाहता है। वितंडा को निरर्थक बकवाद भी कहते हैं। हेत्वाभास, हेत्वाभास उस हेतु को कहते हैं जो वस्तुतः हेतु नहीं है, परंतु हेतु के सदृश है। सामान्यतः अनुमान के दोष हेत्वाभास कहलाते हैं। छल, छल एक प्रकार के दुष्ट उत्तर का नाम है। जब प्रतिवादी शब्दों के बोधित अर्थ को छोड़कर कोई अन्य अर्थ ग्रहण करके दोष दिखलाता है, तब उसे छल कहते हैं।
जाति। जाति भी एक प्रकार का दुष्ट उत्तर है। जब हम वादी की किसी दोष रहित युक्ति का खंडन करने के लिए किसी प्रकार के सदृश्य का या वैषम्य पर अवलंबित दुष्ट अनुमान की सहायता लेते हैं तो उस अनुमान को जाति कहते हैं। निग्रह स्थान, वाद विवाद में जहाँ पराजय का स्थान पहुँच जाता है उसे निग्रह स्थान कहते हैं। अब न्याय दर्शन में प्रमाण देखते हैं कि प्रमाण क्या है, उसको देखते हैं। देखिए, न्याय दर्शन का मुख्य प्रतिपाद्य विषय जो है प्रमाण मीमांसा है। न्याय दर्शन की प्रमाण मीमांसा वस्तुवादी है। इसमें ज्ञान एवं उसके सिद्धांतों का गहन चिंतन प्राप्त होता है। इसमें आत्मा को ज्ञान का आश्रय माना जाता है। ज्ञान आत्मा का आगंतुक गुण है। आत्मा में ज्ञान तब उत्पन्न होता है जब वह ज्ञेय के संपर्क में आता है। ज्ञान अपने विषय को प्रकाशित करता है। ज्ञान स्वप्रकाश नहीं है, वह केवल विषय प्रकाश है। न्याय दर्शन ज्ञान को अनुभव कह, कहता है। अनुभव स्मृति भिन्न ज्ञान है। इसमें अनुभव के दो भेद है, प्रमा एवं अप्रमा। प्रमा प्रमा समझते हैं कि प्रमा क्या है। न्याय दर्शन में प्रमा क्या है उसको देखते हैं। देखिए, यथार्थ अनुभव को प्रमा कहते हैं। तर्क संग्रह के अनुसार किसी वस्तु का जो वह है उसी रूप में ज्ञान यथार्थ अनुभव है, अथवा जहाँ जो है वहाँ उसी रूप में उसका अनुभव प्रमा है। इस प्रकार न्याय दर्शन यथार्थता को प्रमा का लक्षण मानता है। न्याय दर्शन में प्रमा के चार भेद हैं, प्रत्यक्ष, अनुमति, उपम, उपमति एवं शब्द। प्रत्यक्ष प्रमा का प्रमाण प्रत्यक्ष, अनुमति का अनुमान, उपमति का अनुमान एवं शब्द प्रमा का शब्द प्रमाण माना जाता है। प्रत्येक प्रमा का विशिष्ट प्रमाण होता है। अप्रमा, किसी वस्तु के अन्यथा अनुभव को अप्रमा कहते हैं। यह संशयात्मक ज्ञान होता है क्योंकि इसमें संदिग्ध ज्ञान नहीं होता, मतलब असंदिग्ध ज्ञान नहीं होता। यह विषय का यथार्थ रूप प्रकाशित नहीं करता है, किसी प्रकार से मतलब क्लियर नहीं हो पाता है। प्रमाण विचार के देखते हैं कि प्रमाण विचार क्या है और प्रमाण मीमांसा रहा का न्याय दर्शन का प्रतिपादक गौतम ने किया है। यह एक ज्ञान मीमांसाई दर्शन है क्योंकि इसमें ज्ञान मीमांसा को सर्वाधिक महत्व दिया गया है। अर्थात ज्ञान क्या है, यह कैसे प्राप्त होता है तथा इसकी प्रमाणिकता क्या है आदि के बारे में विस्तार से बताया गया है। न्याय दार्शनिकों के अनुसार ज्ञान दो प्रकार का होता है, यथार्थ ज्ञान और अयथार्थ ज्ञान। वस्तु जैसी है जब ठीक वैसा ही ज्ञान प्राप्त होता है तो ऐसे ज्ञान को यथार्थ ज्ञान कहते हैं, किंतु जब वस्तु जैसी होती है ठीक वैसा ही ज्ञान प्राप्त नहीं होता तो ऐसे ज्ञान को अयथार्थ ज्ञान कहते हैं। न्याय दर्शन में यथार्थ ज्ञान को प्राप्त करने के लिए चार स्वतंत्र प्रमाण स्वीकार किए गए, प्रत्यक्ष, अनुमान, उपमान और शब्द।
इन चार प्रमाणों को इसमें स्वीकार किया गया है। यह आपके न्याय दर्शन में बतलाया गया है कि कितने प्रमाण हैं। आपने उसको देखा और समझा। देखिए, थोड़ा सा ये भी जान लेते हैं कि जो प्रमाण के बारे में बताए गए हैं, थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का उसके बारे में हम लोग जान लेते हैं। इन चारों जो चार प्रमाणों हैं, प्रत्यक्ष को प्रधान एवं ज्येष्ठ प्रधान के रूप में स्वीकार किया गया। अनुमान भी अन्य एक प्रमाण है जिस पर हमारा समस्त बौद्धिक ज्ञान निर्भर करता है, किंतु इस प्रमाण का क्षेत्र प्रत्यक्ष की तुलना में काफ़ी व्यापक है। साथ ही यह प्रमाण व्यवहारिक जीवन की दृष्टि से अत्यंत उपयोगी है। इसके अतिरिक्त उपमान तथा शब्द प्रमाण दो अन्य स्वतंत्र प्रमाण हैं। देखिए, प्रत्यक्ष जो है वो प्रत्यक्ष क्या, लौकिक और अलौकिक। तो जो लौकिक होता है उसमें भी बाह्य प्रत्यक्ष और मानस प्रत्यक्ष होता है, जिसमें बाह्य प्रत्यक्ष में चाक्षुष आंखों द्वारा, कानों द्वारा, नाक द्वारा, जीवा द्वारा, त्वचा द्वारा, और अलौकिक में सामान्य लक्षण, ज्ञान लक्षण और योग योगज लक्षण आते हैं। तो उसको थोड़ा विस्तार से समझते हैं। प्रत्यक्ष प्रमाण शाब्दिक दृष्टि से एक संकीर्ण अर्थ में प्रत्यक्ष से तात्पर्य है आंखों के सामने एवं व्यापक अर्थ में प्रत्यक्ष से तात्पर्य है ज्ञानेंद्रियों के द्वारा प्राप्त ज्ञान। न्याय दर्शन में न्याय दर्शन के प्रतिपादक गौतम ने प्रत्यक्ष को परिभाषित करते हुए कहा है कि इंद्रियार्थ सन्निकर्षोत्पन्न ज्ञानम प्रत्यक्षम, अर्थात इंद्रिय अर्थ सन्निकर्ष से जो ज्ञान प्राप्त होता है वह प्रत्यक्ष है। भारतीय दर्शन में कुल छह इंद्रियां मानी गई है। इसमें से पांच इंद्रियां आंख, नाक, कान, जीहा तथा त्वचा को बाह्य इंद्रिय कहते हैं। इसके अतिरिक्त मन को आंतरिक इंद्रिय कहते हैं। आंतरिक इंद्रिय मन के द्वारा हम अंतः प्रत्यक्ष करते हैं, अतः बाह्य इंद्रियों के द्वारा हम बाह्य प्रत्यक्ष करते हैं। प्रत्यक्ष प्रमाण के चरण देखिए। न्याय दर्शनिकों के अनुसार बाह्य प्रत्यक्ष तीन चरणों में संपन्न होता है, निर्विकल्प प्रत्यक्ष, सविकल्प प्रत्यक्ष तथा प्रतिभिज्ञ या प्रतिभिज्ञा। देखिए, निर्विकल्प प्रत्यक्ष क्या है? यह प्रत्यक्ष की प्रारंभिक भाषा है। इसमें हम वस्तु का प्रत्यक्ष तो करते हैं, परंतु समझ नहीं पाते कि वस्तु क्या है। जैसे हमने दूर से किसी को आते देखा परंतु समझ नहीं पाया कि कौन आ रहा है, यह निर्विकल्प प्रत्यक्ष है। सविकल्प प्रत्यक्ष यह प्रत्यक्ष की दूसरी अवस्था है। इसमें इंद्रियों से प्राप्त संवेदना में अर्थ भी जोड़ देते हैं और स्पष्टतः जान लेते हैं कि अमुक वस्तु है। सविकल्प प्रत्यक्ष में वस्तु का स्पष्ट, निश्चित एवं निर्णात्मक ज्ञान हो जाता है। प्रतिभिज्ञा यह तीसरा प्रत्यक्ष है। इसका तात्पर्य है कि पहचानना। कई बार प्रत्यक्षीकरण में हमें वस्तु के प्रत्यक्ष ज्ञान के साथ ही साथ यह ज्ञान भी होता है कि हमने इसे पहले भी देखा है, तो यह प्रतिभिज्ञा है। न्याय दर्शन में प्रत्यक्ष दो प्रकार बताए गए, लौकिक प्रत्यक्ष। अब आते हैं थोड़ा सा इधर। जब इंद्रिय अर्थ सन्निकर्ष साधारण ढंग से होता है तो इसे लौकिक प्रत्यक्ष कहते हैं। अलौकिक, जब इंद्रिय अर्थ सन्निकर्ष असाधारण ढंग से होता है तो इसे अलौकिक प्रत्यक्ष कहते हैं। यह तीन प्रकार का होता है। ज्ञान लक्षण अलौकिक प्रत्यक्ष। ज्ञान लक्षण अलौकिक प्रत्यक्ष द्वारा किसी वस्तु के उस गुण का ज्ञान होता है जिसका संपर्क इंद्रियों से नहीं होता, फिर भी हमें उससे गुणों का ज्ञान प्राप्त हो जाता है। जैसे बर्फ को देखकर ठंड का ज्ञान तथा पुष्प को देखकर सुगंध का ज्ञान हो जाना, जबकि ठंडक या सुगंध का संपर्क इंद्रियों से नहीं हुआ होता है। सामान्य लक्षण अलौकिक प्रत्यक्ष। सामान्य लक्षण सामान्यों का प्रत्यक्ष है। न्याय वैशेषिक की तत्वमीमांसा के अनुसार सामान्यों का वस्तुगत अस्तित्व है एवं सामान्य विशेष में अनुगत रहते हैं तथा विशेष को देखने पर सामान्य का अलौकिक प्रत्यक्ष हो जाता है। इस सामान्य के आधार पर उस वर्ग के विशेष की समस्त वस्तुओं का जो अन्य कहीं विद्यमान है प्रत्यक्ष प्राप्त हो जाता है। जैसे हमने जब धुआँ को देखा तो साथ ही साथ धुएँ की सामान्य तथा धूम्र को भी देखा। इस सामान्य तत्व के आधार पर हमें अन्यत्र व्याप्त सभी धुओं का अलौकिक प्रत्यक्ष हो जाता है। योगज अलौकिक प्रत्यक्ष। योगज अलौकिक प्रत्यक्ष का तीसरा भेद है जो योगाभ्यास से प्राप्त होता है। योगियों को योग शक्ति के द्वारा दूर से दूर की वस्तुओं का अनुभव हो जाता है। वे अपने स्थान से बैठे ही बैठे हजारों किलोमीटर दूर की घटना को देख व सुन सकते हैं, क्योंकि यह सन्निकर्ष असाधारण ढंग से होता है, अतः इसे योगज अलौकिक प्रत्यक्ष कहते हैं। तो यह लौकिक और अलौकिक प्रत्यक्ष के बारे में हम लोग जानें। अब आता है अनुमान। अनुमान के बारे में जानते हैं। देखिए, कहते हैं कि अनुमान क्या है उसको देखा, थोड़ा समझ जाए। चार्वाक दर्शन को छोड़कर अन्य सभी भारतीय दर्शनों के समान ही न्याय दर्शन भी अनुमान को यथार्थ ज्ञान प्राप्ति के साधन के रूप में स्वीकार करता है। अनुमान दो शब्दों के योग से बना है, अनु एवं मान। यहाँ अनु का अर्थ है पश्चात तथा मान का अर्थ है ज्ञान, अर्थात अनुमान का शाब्दिक अर्थ है पश्चात ज्ञान। अन्य शब्दों में पूर्व ज्ञान के पश्चात और उसी पर आधारित होकर होने वाले ज्ञान को अनुमान कहते हैं। अतः स्पष्ट है कि अनुमान का आधार पूर्व में किए गए अनुमान से है। उदाहरण, सामने पहाड़ी पर धुआँ दिख रहा है, धुएँ को देखकर यह ज्ञान हो जाता है कि वहाँ आग है, यह अनुमान है। आग का ज्ञान हमें इसलिए प्राप्त होता है क्योंकि जब जब हमने धुआँ देखा तब तब उसके साथ हमने आग भी देखा। अतः धुएँ और आग के बीच अनिवार्य संबंध व्याप्ति का हमें ज्ञान था। इस व्याप्ति के आधार पर ही हमने पहाड़ी में धुएँ को देखकर आग का ज्ञान प्राप्त कर लिया। उदाहरण में धुआँ हेतु आग साध्य तथा पहाड़ी पक्ष को निर्धारित करता है। अतः अनुमान में तीन अवयव हेतु, साध्यता, पक्ष होते हैं। नैयायिकों के अनु ने अनुमान को परिभाषित करते हुए कहा कि हेतु का प्रत्यक्ष करके अनिवार्य संबंध के आधार में पक्ष साध्य का ज्ञान प्राप्त करना ही अनुमान है। हेतु, साध्य और पक्ष ये अनुमान के अवयव हैं।
न्याय दर्शन में अनुमान के प्रकारों का वर्गीकरण इस प्रकार से है। देखिए, न्याय दर्शन में अनुमान के प्रकार बताने के लिए दो वर्गीकरण लिए हैं। प्रथम वर्गीकरण के अनुसार अनुमान दो प्रकार का होता है, स्वार्थ अनुमान तथा परार्थ अनुमान। तृतीय वर्गीकरण के अनुसार अनुमान तीन प्रकार का होता है, पूर्ववत, शेषवत और सामान्य दृष्टि अनुमान। प्रथम वर्गीकरण के अनुसार जो अनुमान स्वयं के लिए किया जाता है उसे स्वार्थ अनुमान कहते हैं। किंतु जो अनुमान पांच अवयव प्रतिज्ञा, हेतु, दृष्टांत, उपनय तथा निगमन का प्रयोग करते हुए अन्य को ज्ञान प्राप्त कराने के लिए किया जाता है उसे परार्थ अनुमान कहते हैं। न्याय दर्शनों के अनुसार पदार्थ अनुमान का चौथा चरण उपनय ही है। तृतीय लिंग परामर्श कहलाता था। इसी के आधार पर हमें साध्य का ज्ञान प्राप्त होता है। देखिए, द्वितीय वर्गीकरण के अंतर्गत जब कारण का प्रत्यक्ष करके कार्य के होने का अनुमान किया जाता है तो उसे पूर्ववत अनुमान कहते हैं। जब कार्य का प्रत्यक्ष करके कारण के होने का अनुमान किया जाता है तो उसे शेषवत अनुमान कहते हैं। जब दो वस्तुओं में साहचर्य होता है तथा जिस साहचर्य को हम प्रायः देखते हैं तो एक वस्तु को देखकर दूसरी वस्तु का ज्ञान हो जाना सामान्य दृष्टि अनुमान कहलाता है। जैसे बैल के एक सिंह को देखकर दूसरे सिंह का सहज ज्ञान हो जाता है क्योंकि दोनों में साहचर्य है। उपरोक्त दो वर्गीकरण के अतिरिक्त नव्य नैयायिकों ने अनुमान का एक तीसरा वर्गीकरण भी प्रस्तुत किया। इस वर्गीकरण के अनुसार अनुमान तीन प्रकार का होता है, केवल अनुमान, केवल व्यतिरेक अनुमान और अन्वय व्यतिरेक अनुमान। जब हेतु और साध्य के बीच भावमूलक साहचर्य आधार पर व्याप्ति स्थापना करके इस व्याप्ति के आधार पर साध्य का ज्ञान प्राप्त किया जाता है तो इसे केवल अन्वयी अनुमान कहते हैं। जब अभावमूलक साहचर्य के आधार पर व्याप्ति स्थापना करके इस व्याप्ति के आधार पर साध्य का ज्ञान प्राप्त किया जाता है तो इसे केवली व्यतिरेक अनुमान कहते हैं। जब व्याप्ति स्थापना भावमूलक तथा अभावमूलक साहचर्य दोनों के आधार पर करके इस व्याप्ति के आधार पर साध्य का ज्ञान प्राप्त किया जाता है तो इसे अन्वय व्यतिरेक कहते हैं। पदार्थ या परार्थ अनुमान को पांच क्रमबद्ध वाक्यों में प्रकाशित किया जाता है। इन वाक्यों को अवयव कहा जाता है। चूंकि परार्थ अनुमान से पांच क्रमबद्ध अवयव होते, इन्हें पंच अवयव अनुमान भी कहते हैं। ये पांच अवयव है प्रतिज्ञा, हेतु, दृष्टांत, उपनय, निगमन। प्रतिज्ञा, इसके अंतर्गत पक्ष में साध्य के होने का ज्ञान कराया जाता है। माना हम पहाड़ पर आग को सिद्ध करना चाहते हैं तो ऐसा करने से पूर्व सर्वप्रथम हम अन्य के सामने वह स्पष्ट रूप से प्रकाशित करते हैं कि पहाड़ पर आग है। यह निर्देशित ही प्रतिज्ञा है। हेतु, जिस हेतु से साध्य का अनुमान होता उस हेतु का वर्णन किया जाता है। उदाहरण के लिए पहाड़ पर आग को सिद्ध करने के लिए हम पर्वत पर उठ रहे धुएं का वर्णन करते हैं। दृष्टांत, इसके अंतर्गत व्याप्ति का उल्लेख उसमें पुष्टि में दिए गए उदाहरण का उल्लेख किया जाता है। माना हमें यह सिद्ध करना है कि पहाड़ पर आग है क्योंकि पहाड़ पर धुआं है। हमें दृष्टांत देना होगा कि रसोई में जब जब हमने धुआं देखा तब तब आग थी, अतः धुएं और आग के बीच अनिवार्य संबंध है। उपनय, दृष्टांत के मध्य माध्यम से हेतु और साध्य में व्याप्ति दिखाने के पश्चात अब अपने पक्ष अर्थात पहाड़ पर हेतु अर्थात धुआं दिखलाना ही उपनय है। निगमन, इसके अंतर्गत साध्य के सिद्ध होने का प्रतिपादन किया जाता है, अर्थात पर्वत पर आग है, हमें यही सिद्ध करना था जो सिद्ध हो गया।
तो इस प्रकार से हमने उनके अवयवों को भी जाना और इसको समझा। चलिए आज के लिए इतना ही, जहाँ तक हम लोग न्याय दर्शन में समझे। जय श्री कृष्ण, जय श्री कृष्ण।